वीवर्स आज हम आपके साथ ड्रामा सीरियल बांदी की नेक्स्ट एपिसोड का प्रोमो शेयर करने जा रहे हैं तो वीवर्स उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज पहले मारे चैनल को सब्सक्राइब करने और बैट के आइकन को प्रेस करना ना भूलें तो वीवर्स चलते हैं प्रोमो की जानिब प्रोमो में आप देखेंगे फाइजा बेगम अपने दर्स के दौरान आसो बहाने लगती हैं और वहाँ बैटी खवातीन से कहती है अपनी बैटी की वज़ा से जरा दुकी हूँ आखिर को मा हुँना लेकिन वीवर्स दर हकिकत तो फाइजा बेगम को डर लगा हुआ है इस बात का कि मेरू का कहीं आता पता नहीं है कि कहीं ये ना हो कि वो सबके सामने आकर खड़ी हो जाए और हमारा रास फाश हो जाए दूसरी जानिव आपने देखा फरहान की वालदा फाइजा बेगम की वालदा के पास आती है और आकर कहती है कि वक्त फाइजा को घुमा रहा है उसकी बेटी कुछ दिनों मेरी वहू बनने माली है फाइजा बेगम की वालदा को यकीन नहीं आता और वो सौब्या बेगम को कहती है तुम बहकी बहकी बातें का रही हो तो उधर फाइजा बेगम का दर्स देने वाली एक खातून फाइजा बेगम को कॉल करके कहती है फाइजा जी मैं कुछ तस्वीरें आपको भेज रही हूँ उस दिन तो शायद नजर का धोका था और वो तस्वीरें बिला शुबा फरहान और रामीन की ही होंगी जिसे फाइजा बेगम देख कर ही चौंक जाएंगी उदर मीरू की वालदा उससे कहती है थावर ने जिन्दकी हजाब कर दी थी तुझे ढूडने के लिए दूसरी जानिब दिखाया जाता है थावर अपने बंदे को कहता है ढून देगा वो और पहुंचेंगे हम उससे पहले दूसरी जानिब बली खान के सामने आखिर उसके मापाप की हकीकत आई गही वली बाबो भाई से पूछता है कि किसने जलाया मीरू को और शुकर है बाबो भाई वली को बता देते हैं कि मेम और सहाब ने वली ये सुनकर हैरान हो जाता है क्योंकि वली को तो शवाहिद पहले ही मिल चुके हैं वो भी अपने घर में जिसके बाद वली मीरू को मिलने के लिए कमरे में आता है और उसे देख कर बहुत दुकी हो जाता है अब फाईजा बीगम और शहनवास को कोई भी नहीं बचा सकता उन दोनों को वली खान को पढ़ा लिखा कर एक बड़ा अफसर बनाया राजों से परदा जो फाईजा बेगम और शहनवास को चुपाते आए हैं वीवर्स इस ड्रामा की प्रोमो आपको कैसे लगी हमें अपनी राय देना ना भूलिएगा मजीद ड्रामास प्रोमो के लिए और फूल स्टोरी के लिए देखते रहे हमारा चैनल और अगर आपको हमारी वीडियो पर साइन दाए तो हमारी वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ठेंक यू